नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल DigitalVishesh में। आज हम बात करेंगे Web Stories की, खास करके Web Stories पे अमेरिकन ट्रैफिक कैसे लेके आए। बिकॉज आपको पता है कि इंडिया में सीपीसी बहुत ही कम है और Web Stories अभी केवल इंडिया, अमेरिका और ब्राज़ील में है। ठीक है, ब्राज़ील में जो लैंग्वेजेस हैं वो दूसरी लैंग्वेजेस चलती हैं। हमको इंग्लिश में कंटेंट अगर बनाना है तो हमारे पास चॉइसेस हैं या तो इंडिया की या अमेरिका की। बट हम में से हर कोई वेब स्टोरी तो बना रहा है, बट उसको फैक्ट्स, कुछ ऐसी चीज़ें, कुछ ऐसे एक्सपेरिमेंट्स जो हमने अपनी डिजिटल एजेंसी DigitalVishesh में किए हैं अपने कुछ अमेरिकन क्लाइंट्स के लिए, जब हमने Web Stories क्रिएट करी, सो कुछ एक्सपेरिमेंट्स के जो नतीजे हैं जो हमारे सामने आए, वो सब मैं आज आपके साथ शेयर करूंगा कि अपने अपनी साइट पे आप कैसे अपनी Web Stories पे ज़्यादा से ज़्यादा अमेरिकन ट्रैफिक लेके आ सकते हैं। सो दोस्तों, सबसे पहला जो मेरा सजेशन है वो ये है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा एंटरटेनमेंट एंड स्पोर्ट्स निश पे काम कीजिए। हम लोगों ने बहुत सारे निश ट्राई किए, हम लोगों ने स्पोर्ट्स, एंटरटेनमेंट, आपका life style, artificial intelligence, technology, web hosting, digital marketing, ऐसे बहुत सारे निशेस पे काम किया। बट होता क्या है, जो आपकी वेब स्टोरी होती है वो डिस्कवर फीड में आती है, ठीक है, काइंड ऑफ न्यूज सेक्शन। जब भी कोई गूगल पे क्लिक करता है तो वो डिस्कवर फीड जो होता है वहां पे आती है। हमको जब वेब स्टोरी बनानी है तो ये सोच के बनानी है कि वो ऑडियंस एट अ लार्ज उसको उसके इंटरेस्ट की हो। मतलब ऐसी कौन सी चीज़ें हो सकती हैं जो कि अगर मान लीजिए कि 10 करोड़ अमेरिकन्स हैं, 50 करोड़ अमेरिकन्स हैं, एक जितना भी मास है जिसके हाथ में गूगल क्रोम फ़ोन है, तो ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो सबके काम की हैं, जिसको अगर, अगर गूगल ने ट्रेंड कर दिया, आपकी स्टोरी को अगर पिक किया, तो कोई भी बंदा ऐसा नहीं होना चाहिए जिसके, जिसके लिए वो यूजलेस हो। तो ऐसे टॉपिक्स को पिक करना सबसे पहले ज़रूरी है, ठीक है। सेकंड इंपॉर्टेंट थिंग, हम लोग वेब होस्टिंग लेते हैं एकदम सस्ती, ठीक है। वेब होस्टिंग उठा करके हमने कोई इंडिया का सर्वर ले लिया, हम लोगों ने यूके सर्वर ले लिया। उससे क्या होता है, जब आपकी साइट अमेरिका में लोड होती है तो वो स्लो लोड होती है। दूसरा, जो गूगल होता है, गूगल भी सर्वर के आईपी एड्रेसेस से ये देखता है कि ये जो वेबसाइट है ये कहाँ की है। गूगल ट्राई आइडेंटिफाई करने की कोशिश करता है कि ये जो वेबसाइट है वो किस कंट्री की है। तो उसके लिए बहुत सारे पैरामीटर्स होते हैं जहाँ से गूगल को सिग्नल मिलता है। आपकी जो सर्वर लोकेशन है वो उसमें से एक है। तो अगर आपकी टारगेट ऑडियंस, अ, यूएसए में है तो आप ऐसी होस्टिंग को चूज़ कीजिए जो आपको अमेरिकन सर्वर प्रोवाइड कराती है। अगर आपको सस्ती होस्टिंग चाहिए तो मैं सजेस्ट करूंगा, जो कि हमने अपने काफ़ी क्लाइंट्स को ऑलरेडी सजेस्ट करी है, Hostinger। आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। मैं अपना एक कूपन कोड भी दूंगा जिससे आपको seven to ten percent extra saving हो जाएगी। अभी ऑलरेडी, अ, Hostinger पे काफ़ी अच्छा डिस्काउंट चल रहा है, बट आप अगर Hostinger को चूज़ करते हैं तो दो फायदे होंगे। एक तो आपको अमेरिकन सर्वर की चॉइस मिल जाएगी, आप अमेरिकन सर्वर चूज़ कर पाएंगे। सेकेंडली, आपको अच्छे खासे पैसे सेव हो जाएंगे, ठीक है। तो आपको कोई बहुत ज़्यादा पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। शुरू में एक साल दो साल की होस्टिंग लीजिए, कूपन कोड लगाइए और अमेरिकन Server चूज़ कीजिए। तीसरी और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो इसमें हमको ध्यान रखने वाली है, आपको स्नैपशॉट पे भी दिख जाएगा, हम लोग जो टाइम जोन सेलेक्ट करते हैं वो बाय डिफॉल्ट हम लोग कोलकाता सेलेक्ट कर देते हैं बिकॉज वी आर इंडियंस, ठीक है। मतलब बहुत सारे वीडियोस में आपने देखा होगा वर्डप्रेस कैसे सेटअप करें, तो वहाँ पे भी जो बताया गया वो इंडियन टाइम जोन सेट करना बताया गया। अपनी एक साइट डेडिकेटेडली अगर आप वेब स्टोरी के लिए बनाएंगे और उसको आप अमेरिकन कंटेंट से भरना चाहते हैं तो सबसे पहले ये चीज़ का भी ध्यान देना ज़रूरी है कि जो हमने साइट की लैंग्वेज सेलेक्ट करी है वो इंग्लिश यूएस सेलेक्ट करी है कि नहीं, ठीक है। इंग्लिश अमेरिकन, इंग्लिश ब्रिटिश तो नहीं है, इंग्लिश यूएस होना वो मैंडेटरी है, ठीक है। सेकेंडली जो आपने टाइम जोन सेलेक्ट किया, टाइम जोन आपको कोई ना कोई अमेरिकन स्टेट का ही लेना पड़ेगा। तो जैसे मैं आपको सजेस्ट करता हूँ आप NewYork का ले सकते हो, वहाँ पे एन प्रेस करोगे आपको NewYork दिखेगा, NewYork आप सेलेक्ट कर लीजिए। तो आपकी साइट पे जो लैंग्वेज यूज़ हो रही है वर्डप्रेस की वो भी ई एन यू एस होगी, ठीक है। तो इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट्स और जो टाइम जोन होगा वो भी NewYork का होगा, ठीक है। तो ये तीन चीज़ हमने डिस्कस कर ली। चौथी और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैंने इश्यूज देखा जब हम लोगों के पास कुछ वेब स्टोरीज आई कि भाई ये क्यों नहीं रैंक कर रही हैं, या जो हमारे रेगुलर क्लाइंट्स हैं उन्होंने जब एक्सपेरिमेंट किया तो कुछ चीज़ें जो फाइंड आउट हुई वो ये थी कि वो ब्रिटिश इंग्लिश यूज़ कर रहे थे, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अमेरिका में कलर की स्पेलिंग होती है C O L O R, but आप अगर इंडिया में देखेंगे तो कलर की स्पेलिंग होती है C O L O U R. ऐसी favour F A V O U R हम इंडिया में लिखते हैं, यूएस में लिखते हैं F O V O R, ठीक है। So because we also write a lot of content for leading bloggers of India and abroad, तो ये सारी चीज़ें ज़्यादातर हमको ध्यान रखनी पड़ती हैं। बट अगर आप एक बिगनर हैं तो आपको अभी तक बहुत सारे लोगों ने वेब स्टोरी बनाना तो सिखाया होगा, बट ये एक्सपर्ट चीज़ें जो होती हैं, ये छोटी-छोटी बारीकियां जो होती हैं, ये आपको कोई भी नहीं बताएगा, ठीक है। सो जब आप Grammarly यूज़ करें तो कोई भी, सबसे पहली चीज़ ये ध्यान रखें कि उसमें कोई भी ग्रामेटिकल मिस्टेक ना हो, और ग्रामर, जब आप Grammarly का वर्जन यूज़ कर रहे हैं तो उसमें ग्रामर जो यूज़ करें वो अमेरिकन इंग्लिश की यूज़ करें, ना कि ब्रिटिश इंग्लिश की। अगर आप, अगर आप ब्रिटिश इंग्लिश यूज़ कर रहे हैं तो समझ लीजिए कि आपका जो कंटेंट है वो अमेरिका के लिए थोड़ा सा इरिलेवेंट हो गया गूगल की नज़र में। आपकी साइट की लैंग्वेज भी इंग्लिश है, आपकी टारगेट यूएस है और आपकी टारगेट कंट्री भी यूएस है, बट जो इंग्लिश और स्पेलिंग्स आप लिख रहे हैं वो आप ब्रिटिश इंग्लिश लिख रहे हैं। तो try to correct that right now. Fifth चीज़, मैंने बहुत सारे लोगों को सुना, बहुत सारे लोगों को फॉलो किया और देखा कि सब कोई बता रहा है मैंने यहाँ से कंटेंट कॉपी किया, यहाँ से कंटेंट कॉपी किया, मैंने इतना लाख रुपए कमा लिए, इतने हज़ार रुपए कमा लिए। बॉस, अगर आप ये शॉर्टकट्स मारेंगे तो ये चर्न एंड बर्न प्रोजेक्ट जो है ये जितनी जल्दी चर्न होगा उतनी जल्दी बर्न भी हो जाएगा, ठीक है। आप कभी भी एक अच्छी साइट नहीं बना पाओगे, कभी भी एक लॉन्ग टर्म बिजनेस नहीं बना पाओगे।
अपने किसी भी बिजनेस को अगर लॉन्ग टर्म सस्टेन करना है तो एथिक्स बहुत ज़रूरी है। अभी जो रिसेंट गूगल हेल्पफुल अपडेट आई, हेल्पफुल कंटेंट अपडेट आई है, उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप जाके उसको पढ़िए। गूगल की नज़र में हर कंटेंट को कितना ज़्यादा हेल्पफुल होना ज़रूरी है, तब जाके गूगल उसको प्रायोरिटी देता है, सर्च रैंकिंग्स में भी, डिस्कवर में भी, हर जगह पे। अगर आपका जो कंटेंट है वो कंटेंट चोरी किया हुआ है, वो किसी और से मिलता है, जो ट्रैफिक है वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। और आप फिर उसके बाद कितनी भी कोशिश कर लीजिए, अगर आप एक बार स्पैमिंग के लिए टैग हो गए, अगर आप एक बार प्लेजरिज्म के लिए टैग हो गए, तो आप किसी भी सर्च इंजन में रैंक नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो ये पांच इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हैं वो सबसे ज़्यादा हैं। सबसे पहली चीज़ आपको निश का ध्यान रखना है, ऐसा निश यूज़ करना है कि जैसे एंटरटेनमेंट और स्पोर्ट्स, ये दो निश सबसे बेस्ट हैं। स्पोर्ट्स हर कोई फॉलो करता है, 90% तो करते ही हैं, ठीक है। एंटरटेनमेंट जैसे मूवीज से रिलेटेड हो गया, सेलिब्रिटीज से रिलेटेड हो गया, ठीक है, आज के डेट में ओटीटी से रिलेटेड हो गया, इस तरीके की चीज़ें हम सब लोग टीवी देखते हैं, ठीक है। एक्सेप्शंस को छोड़ दो, 5-10% जो है वो हर जगह पे मिलेंगे, बट 90% ऑडियंस, चाहे वो अनपढ़ हो, चाहे वो गवार हो, चाहे वो किसी कंपनी की सीईओ हो, ठीक है, स्पोर्ट्स एंटरटेनमेंट निश में उनका फोकस होता है। अगर कोई अच्छी स्टोरी आप बिल्ड करोगे तो क्लिक्स मिलेंगे, ठीक है। अमेरिकन Server यूज़ करना है। थर्ड चीज़ जो इंपॉर्टेंट है वो है टाइम जोन। अपनी साइट की वर्डप्रेस सेटिंग्स में जाइए, टाइम जोन NewYork सेलेक्ट कीजिए, site language English US select कीजिए। फोर्थ चीज़ Grammarly, अपनी जो आप स्टोरी बिल्टअप कर रहे हैं वो आप Grammarly से स्क्रीन कीजिए, कोई भी ग्रामेटिकल एरर ना हो, और अमेरिकन English ही यूज़ कीजिए वहाँ पे भी। फिफ्थ इंपॉर्टेंट चीज़, do not copy paste. दूसरों का कंटेंट पढ़ो, इंस्पिरेशन लो, मगर जो आप कंटेंट क्रिएट कर रहे हो वो खुद से क्रिएट करो। अरे यार 10 लाइन तो लिखनी है, हर स्लाइड पे एक लाइन या दो लाइन का कंटेंट डालना है आपने, ठीक है। 12-13 लाइंस 15 लाइंस बनाओ, अलग-अलग साइट से पढ़ो, उसको अपनी लैंग्वेज में लिखो और उसके बाद Grammarly से स्क्रीन करके डालो। कौन रोक रहा है यार आपको, क्यों शॉर्टकट्स मार रहे हो पहले दिन से, ठीक है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब कीजिए। Web Stories से रिलेटेड, वर्डप्रेस से रिलेटेड, एंड इवन अगर आप एक यंगस्टर हैं और आप जॉब्स देख रहे हैं, content writing, digital marketing, SEO, तो इस चैनल पे मैं आपके लिए जॉब्स भी लेके आता हूँ। आपके लिए मैं ब्लॉगिंग, वर्डप्रेस, इन सब चीज़ों से रिलेटेड भी चीज़ें लाता हूँ। जितने भी यंगस्टर्स हैं बेसिकली उनको पैसा कमाना है, ठीक है, चाहे वो जॉब के रास्ते कमाएं फिर उसके बाद ब्लॉगिंग में आए, या वो सीधे ब्लॉगिंग में आए। जितने भी मनी मेकिंग तरीके हैं, चाहे थ्रू सेल्फ एम्प्लॉयड, चाहे थ्रू आपकी फ्रीलांसिंग, चाहे through job, we will share everything for you and everything will be authentic. Do not forget to like and subscribe. Thank you.